Hello दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ashok education अब देसी भाईचारा पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। प्रिय दोस्तों, आज हम बात करेंगे हरियाणा के अंदर जो आपके DOCUMENTS VERIFICATION होती है किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे वो हरियाणा में CLERK का एग्जाम हो, चाहे haryana police का एग्जाम हो, चाहे वो Haryana JE का एग्जाम हो या हरियाणा ग्रुप डी का एग्जाम हो, फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम हो, हरियाणा में अगर आपका किसी भी प्रकार का कोई भी एग्जाम है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। इसमें आपके काम की बहुत सारी बातें बताई गई हैं, किस एग्जाम के लिए कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार करने होंगे, इसके बारे में हमने पूरी जानकारी इस वीडियो में step by step दी है। तो मेरी आपसे विनती है कि जो इस चीज़ से इंटरेस्टेड है वह हमारी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि भविष्य में आने वाली हर लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचती रहे। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपने जो आपका ऑनलाइन फार्म भरा था, एप्लीकेशन फॉर्म, उसकी प्रिंट आउट अपनी तैयार कर लें। फीस की जो रिसिप्ट है, जो आपने फीस जमा कराई थी 20, 25, 100, 50, जितनी भी आपकी फीस कटी थी उसकी रिसिप्ट प्लस आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है, ये दोनों चीज़ आप तैयार कर लें। उसके बाद जो सेकंड है, आपका जो एडमिट कार्ड है, जो आपको DOCUMENTS VERIFICATION के लिए जाना है, जिसमें समय और जगह स्थान जो दे रखा है, वो आप अपना एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट कर लें। ये सब प्रिंट आउट आपको ब्लैक एंड वाइट करनी है। आपको डीएमसी कौन-कौन सी लेनी है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। डीएमसी आपको एक तो अपना मैट्रिक का लेना है, जो डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में भी आपको काम आएगा और 10वीं का जो प्रमाण पत्र है उसमें काम आएगा। तीसरा जो इसका कार्य होता है कि आपके एक इंस्ट्रक्शन होती है 10वीं की कक्षा में, आपके पास हिंदी या संस्कृत में से कोई एक सब्जेक्ट हो, ज़रूरी होता है, तो यहाँ आप जब हिंदी सब्जेक्ट की जिक्र आएगा तो वहाँ आपको मैट्रिक की सर्टिफिकेट दिखानी है। उसके बाद आपकी किसी भी स्ट्रीम से, आर्ट्स से, साइंस से, कॉमर्स से प्लस टू की सर्टिफिकेट आपको लेके जानी है। वो किसी भी बोर्ड से हो, सीबीएसई से हो, हरियाणा से हो, राजस्थान से हो, दिल्ली ओपन से हो, किसी भी बोर्ड से हो, नेशनल ओपन बोर्ड से हो, हरियाणा ओपन बोर्ड से हो, आपको अपनी ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट लेके जानी है। उसके बाद जिस विद्यार्थी ने ग्रेजुएशन कर रखी है, फार्म भरते वक्त ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट अपलोड की थी, उसको अपना ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट, चाहे वो बीए का सर्टिफिकेट हो, बीएससी का हो या फिर बीकॉम का हो, इन तीनों में से कोई भी बीबीए, बाबीए, बीसीए, जो भी आपने क्वालिफिकेशन कर रखी है, जो ग्रेजुएशन के इक्विवेलेंट है, वह आपको लेके जानी है। ग्रेजुएशन के आपको 2 से 3 मार्क्स अलग से मिलते हैं। जो भी आप फॉर्म फिल करते हो अपनी क्वालिफिकेशन कंप्लीट फिल किया करो, ताकि उसमें आपको इस चीज़ का फ़ायदा मिल सके। उसके बाद हम चर्चा करेंगे आपकी जो नेक्स्ट सर्टिफिकेट की चर्चा करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएशन। ये जो पोस्ट ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट होती है यह एमए की सर्टिफिकेट होगी, एमएससी की भी हो सकती है, एमकॉम की भी हो सकती है, एमबीए भी हो सकती है, एमसीए भी हो सकती है, जिसको हम मास्टर डिग्री बोल देते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट वो आपको अपनी साथ में लेके जानी है, सब डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल लेके जाने हैं। उसके साथ ही ऑल टाइप डिप्लोमा, अगर आपने पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा कर रखा है, आपने इंजीनियरिंग का डिप्लोमा कर रखा है, किसी भी प्रकार का, चाहे कंप्यूटर का डिप्लोमा हो, जिस भी प्रकार का आपने डिप्लोमा कर रखा है, अपना सर्टिफिकेट ओरिजिनल साथ में लेके जाए। और जो आपकी ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की जो डिग्री होती है, अगर किसी बच्चे की डिग्री आई हुई है आपके पास है, तो मार्कशीट के साथ डिग्री भी लेके जाए। और ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट में एक चीज़ और ध्यान रहे कि जो आपका सिक्स्थ या फिर थर्ड ईयर की जो फाइनल सर्टिफिकेट होती है, सिक्स सेमेस्टर की या फिर थर्ड ईयर जो फाइनल की जो आपकी सर्टिफिकेट होती है, उसमें एग्रीगेट होना चाहिए। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ सभी सेमेस्टर के जो मार्क्स हैं वो ऐड होने चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखा जाए। अगर वो ऐड नहीं है तो first, second, third, fourth, fifth और सिक्स्थ सभी डीएमसी आप अपने यूनिवर्सिटी में जमा करवा के उनका जो एक सर्टिफिकेट बनता है सभी का, जिसको लास्ट सेमेस्टर की सर्टिफिकेट होती है या लास्ट ईयर की सर्टिफिकेट होती है, वो आपको लेके जानी होती है। इसके बाद हम बात करते हैं हरियाणा डोमोसाइल। अगर कोई भी निवासी जिसने हरियाणा का फार्म भर रखा है, हरियाणा राज्य से बिलोंग करता है, तो उसको अपना हरियाणा डोमोसाइल, जिसको हम हरियाणा डोमोसाइल आपको अपने साथ लेके जाना है। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप की। नेक्स्ट स्टेप पे आप देख पाओगे कि पाँच नंबर पर आपको क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है। पाँच नंबर पर रहेगा रिजर्वेशन सर्टिफिकेट। आपका किसी भी कास्ट से आप बिलोंग करते हो, अगर जनरल से आप बिलोंग करते हो तो ये सर्टिफिकेट आपको नहीं लेके जानी है। अगर बीसी से बिलोंग करते हो, बीसी ए हो बी हो, अपनी कैटेगरी की सर्टिफिकेट, एससी कैटेगरी है तो एससी की सर्टिफिकेट, ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस की सर्टिफिकेट, फिजिकल हैंडीकैप आप हो तो पीएच की सर्टिफिकेट भी आपको लेके जानी है। जो भी आपकी कास्ट या फिर आपको जिसका फ़ायदा मिलने वाला है मार्क्स में, कट ऑफ में, एक्स सर्विस मैन है तो उसको अपने एक्स सर्विस मैन की सर्टिफिकेट लेके जानी होती है। तो ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको जो रिजर्वेशन सर्टिफिकेट है उसके लिए तैयार करवाने होते हैं। उसके बाद आपको अपनी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लेके जानी होती है, उनकी संख्या चार रहेगी। आप अपनी चार पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो ज़रूर लेके जाए। कोशिश करें कि आपने जो फार्म में भरी थी वो फ़ोटो हो तो बेटर है, नहीं तो अपनी हाल ही की नई फ़ोटो आप खिंचवा के पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो ले जा सकते हो।
उसके बाद रिहायशी एवं जाति प्रमाण पत्र, ये रिहायशी एवं जाति प्रमाण पत्र का जो फॉर्म होता है यह एक से दो रुपये का मिलता है आपको। किसी भी आपके नज़दीक कोई फोटोकॉपी की दुकान हो या फिर बुक डिपो की दुकान हो, वहाँ से आप इसको ले सकते हो। जाति प्रमाण पत्र, रिहायशी और एक इसमें नाइन ए का भी फार्म आता है। इन सभी फार्मों का भर के सरपंच से अटेस्ट करवा के आप इनको ले जा सकते हो। इसके साथ ही आपको एक अपनी आईडी भी लेके जानी होती है। आजकल आधार कार्ड इन्होंने ज़्यादातर फॉर्मों में कंपलसरी कर रखा है। आधार कार्ड आप ले जा सकते हो, वोटर कार्ड आप अपना ले जा सकते हो, पैन कार्ड भी आप अपना ले जा सकते हो। तो जो भी डॉक्यूमेंट्स इस तरह का आपके पास है वह सब आप को अपने साथ लेके जाना है। इसके बाद हम बात करते हैं नौ नंबर पे आपका क्या पॉइंट आता है। नौ नंबर पे फिजिकल हैंडीकैप सर्टिफिकेट। अगर किसी विद्यार्थी ने अपना फार्म फिजिकल हैंडीकैप कोटे में भरा है तो उसको अपनी पीएच की सर्टिफिकेट साथ लेके जानी होगी, ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेके जानी होगी। इस चीज़ का विशेषकर ध्यान रखा जाए। Social economics and experience certificate, दोस्तों जो आप अगर आपके परिवार में गवर्नमेंट जॉब नहीं है तो आपको फाइव मार्क्स का जो बेनिफिट दिया जाता है उसके लिए आपको सोशल इकोनॉमिक्स की आपकी सर्टिफिकेट है वह तहसीलदार से अटेस्टेड लेके जानी होगी। बहुत से विद्यार्थी कहते हैं कि कुछ समय पहले जब हमने फार्म भरे थे तो गवर्नमेंट ने अपनी जो इंस्ट्रक्शन थी उसमें कुछ फेरबदल कर दिया था कि तहसीलदार से अटेस्टेड ना करवा के अपना सेल्फ अटेस्ट का अपना इकोनॉमिक्स जो सोशल इकोनॉमिक का सर्टिफिकेट है उसको आप लगा सकते हो। इसका जो परफॉर्मा है वो आपको HSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा। जो आपने फार्म भर रखा है उस फार्म का प्रोस्पेक्टस आप डाउनलोड कर लेना। उस प्रोस्पेक्टस के अंदर भी आपको जो नोटिफिकेशन कंप्लीट दे रखी है उसमें ये मिल जाएगा। आप उसी फॉर्मेट के अंदर इसको तैयार करवाएं, टाइप करवाते हो तो टाइप करवाओ, अन्यथा उसको पेन से आप भर के तहसीलदार एग्जीक्यूटिव जो आपका मजिस्ट्रेट होता है उससे आपको इसको अटेस्ट करवा के और ओरिजिनल कॉपी इसकी लेके जानी है। इसी के साथ आपका जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, बहुत से बच्चे क्या होते हैं कि फार्म में तो एक्सपीरियंस मेंशन कर देते हैं, उनके पास एक्सपीरियंस की सर्टिफिकेट नहीं होती है, तो अपनी एक्सपीरियंस की सर्टिफिकेट आप बनवा लीजिएगा। एक्सपीरियंस का हर विद्यार्थी को zero point five marks, zero point five marks per year एक साल के हिसाब से आपको अलग से इसका फ़ायदा दिया जाता है। अगर किसी विद्यार्थी का दो साल का एक्सपीरियंस है तो उसको एक नंबर अलग से मिलेगा। किसी विद्यार्थी का दस साल का एक्सपीरियंस है तो उसको फाइव मार्क्स अलग से मिलेंगे। हर ईयर के आपको ज़ीरो पॉइंट फाइव मार्क्स के हिसाब से मिलेंगे। विडो की जो सर्टिफिकेट है, जिस किसी भी विडो के कोटे में कोई आता हो तो अपना विडो की सर्टिफिकेट लेके जानी है। यह सर्टिफिकेट महिलाओं के लिए यूज में आती है। उसके साथ फादर डेथ सर्टिफिकेट, दोस्तों अगर किसी भी विद्यार्थी के पिताजी किसी भी कारण से उनकी डेथ हो गई थी, उनके परिवार में कोई सरकारी नौकरी नहीं है तो उनको फाइव मार्क्स का हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से बेनिफिट दिया जाता है। उसकी जो कंडीशंस है, रूल रेगुलेशंस हैं, उनको आप बारीकी से अपनी जो एडवर्टाइजमेंट है उसके अंदर पढ़ लेना। अगर आप इस चीज़ के लिए एलिजिबल हो, अगर फार्म में आपने यस कर रखा है तो आप इस सर्टिफिकेट को लेके जानी है। ये जो डॉक्यूमेंट्स आपके जो बताए गए हैं, विडो की सर्टिफिकेट हो, चाहे फादर डेथ सर्टिफिकेट हो, सोशल इकोनॉमिक की सर्टिफिकेट हो, ये सब आपको तहसीलदार के से अटेस्ट करवा के ले लेके जाने हैं। विदाउट तहसीलदार के अटेस्ट किए हुए सेल्फ अटेस्टेड जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके मान्य नहीं किए जाएंगे। इसी के साथ एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, ऑल डॉक्यूमेंट्स जो आपके हैं वो आपको अटेस्ट करवा के लेके जाने हैं। आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ सभी डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल व दो फोटोकॉपी के सेट साथ लेके जाने हैं। आप इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना, दो की बजाय कई बार तीन से चार बार चार कॉपी भी आपसे फोटोकॉपी की मांग ली जाती हैं। जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करोगे उसमें बैक साइड में इंस्ट्रक्शन दे रखी है। ज़्यादातर फार्मों में दो सेट मांगते हैं फोटोकॉपी के, सेल्फ अटेस्ट भी आप दे सकते हो या इंस्ट्रक्शन के हिसाब से आप देख लेना कि इन्होंने किसी लेक्चरर, स्कूल, कॉलेज, किसी प्रिंसिपल से इसको अटेस्ट करवा रखा है तो वहाँ से आप इसको अटेस्ट करवा के लेके जाना। और अगर इसको इन्होंने ऐसी कोई इंस्ट्रक्शन इसमें नहीं दे रखी तो आप इसको सेल्फ अटेस्ट भी करके अपने साथ ले जा सकते हो। ये सब जो डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बताए हैं इनको पूर्ण रूप से आप तैयार कर लीजिएगा ताकि भविष्य में आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। हो सकता है कि एक आध कोई चीज़ आपके पास और एक्स्ट्रा हो तो वो भी आप साथ ले जा सकते हो। जैसे एक्स सर्विस मैन कैंडिडेट है तो एक्स सर्विस मैन का अपना लेटर लेके जाना होता है। एक्स सर्विस मैन के पास एक ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट अलग से होती है जिसको इंडियन आर्मी की तरफ से दी जाती है, आप वो भी ले जा सकते हो। डिपेंडेंट एक्स सर्विस मैन में जिसने फार्म भर रखा है वह डिपेंडेंट एक्स सर्विस मैन का अपना सर्टिफिकेट अपने साथ में लेके जाए। तो आपके पास जो भी सर्टिफिकेट है, आपने लगता है कि मैंने इस इस चीज़ का बेनिफिट लेके इस फार्म को फिल किया था, तो वो सब डॉक्यूमेंट्स की ओरिजिनल कॉपी साफ़ सुथरी हो, जिस अधिकारी से उसको अटेस्ट करवानी हो वो अटेस्ट होनी चाहिए, उसके दो फोटोकॉपी के सेट आपको अपने साथ लेके जाने हैं। इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा कि वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, अगर मैंने आपको काम की बात बताई हो इस वीडियो में, तो वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करना ताकि किसी विद्यार्थी को, किसी भी आपके साथी को इस चीज़ का लाभ मिल सके, उसको कोई परेशानी ना हो। बहुत से विद्यार्थियों के साथ परेशानी आती है कि आप अपने DOCUMENT VERIFICATION के लिए पंचकुला, गुड़गांव, जयपुर जहाँ भी आपको बुलाया जाता है दूर दराज, वहाँ आप चले जाते हो और वहाँ जाने के बाद आपके माइंड में आता है कि मैं ये डॉक्यूमेंट्स नहीं लेके आया, वहाँ से आपको परेशानी होती है, काफ़ी मेल करवानी पड़ती है, कोई और परिवार का सदस्य इस चीज़ को लेके आता है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के पास आप शेयर कीजिएगा क्योंकि हरियाणा का कोई भी फार्म हो जिसमें DOCUMENTS VERIFICATION का जो प्रोसेस फॉलो होता है उसमें इस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। तो जो विद्यार्थी अपना एग्ज़ाम या DOCUMENTS VERIFICATION के लिए आप जाते हो तो इस चीज़ का ध्यान रखें और ये सब डॉक्यूमेंट्स अपने तैयार करके लेके जाए। अंत में मैं आप सभी से एक गुजारिश और करूंगा कि देखो, जो वीडियो है आप लोगों के लिए बनाई जाती है और हमारा सबसे ज़्यादा उद्देश्य ये होता है कि आप इस चीज़ का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा सको, सब लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके और आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले और नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि भविष्य में आने वाली हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। और मैं आपको एक चीज़ का सजेशन और करूंगा कि किसी विद्यार्थी के पास नोटिफिकेशन नहीं आ रही हो तो आप यूट्यूब में अशोक एजुकेशन हब को टाइप करके दिन में नहीं तो दो तीन दिन में एक बार इसको ज़रूर से अच्छे से देख लें, ताकि कोई लेटेस्ट अपडेट तो आपके लिए हमने नहीं डाली है। कई बार नोटिफिकेशन आने में आपके पास परेशानी हो जाती है, तो आप चैनल को रेगुलर देखते रहें या हर जो अपडेट आएगी जॉब से संबंधित आएगी, हरियाणा की हर अपडेट के ऊपर हमारा विशेष फोकस रहेगा। सबसे पहले और सबसे तेज़ अपडेट देने की हम कोशिश करते हैं। और अब तक का जो हमारा एक्सपीरियंस है, हमने पिचहत्तर प्रतिशत से ज़्यादा जो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल के तरफ से आपके पास पहुंचाई हैं, चाहे वह DOCUMENTS VERIFICATION की हो या स्क्रूटनी ऑफ डॉक्यूमेंट्स हो, रिजल्ट आना हो, आंसर की हो, आंसर की के ऊपर ऑब्जेक्शन हो, एडमिट कार्ड हो, जो भी अपडेट होती है हमारी टीम इसके ऊपर पूर्ण रूप से मतलब इसका ध्यान रखती है और आप लोगों तक सबसे पहले अपडेट पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आज के लिए यही एक अपडेट थी, बहुत जल्द हाजिर होता हूं नई अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।